नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। बिहार विधानसभा चुनाव में दरभंगा की जाले विधानसभा सीट अचानक सुर्खियों में आ गई है। वजह बने हैं Congress उम्मीदवार Mashkoor Ahmad Usmani, जो कि जिन्ना के जिन पे सवार होकर चुनाव मैदान में उतरे हैं। बीजेपी व जेडीयू वार पे वार कर रही है और Congress किसी तरीके से बचाव कर रही है। उन्हें बचाने के लिए Congress महासचिव और प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला को मैदान में उतरना पड़ा है। उन्होंने एक के बाद एक ट्वीट करके और बयान देकर के सफाई देने की कोशिश की। आखिर कौन है Mashkoor Ahmad Usmani, क्यों उनको लेकर के इतना विवाद हो रहा है? उस्मानी जो है पिछले साल CAA और NRC को लेकर के सुर्खियों में आए थे। इसके पहले 2017 में जब वो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय छात्र संघ के अध्यक्ष चुने गए थे, तब उनके कमरे में जिन्ना की तस्वीर लगी थी, जिसको लेकर के अलीगढ़ के सांसद सतीश गौतम ने चिट्ठी लिखी थी और उस तस्वीर को हटाने की मांग की थी। भाजपा ने उन पर जिन्ना की तस्वीर हटाए जाने का विरोध करने का आरोप लगाया था, यानी कि वो जिन्ना की तस्वीर का बचाव कर रहे थे कि छात्र संघ अध्यक्ष के कार्यालय में जो तस्वीर लगी है उसमें कोई बुराई नहीं है। अपने बचाव में उस्मानी ने एक बयान जारी कर कहा कि हम फिर से यह स्पष्ट करना चाहते हैं कि एएमयू के छात्र किसी भी तरह से muhammad ali jinnah या उनकी तस्वीर का बचाव नहीं कर रहे हैं। 2019 में उस्मानी पर राष्ट्र विरोधी नारे लगाने के कारण राजद्रोह के आरोप के तहत मामला दर्ज किया गया था। 2020 में ट्विटर ने जब सफूरा जरगर और मीरान हैदर की गिरफ्तारी को लेकर गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम की आलोचना करने की वजह से उस्मानी के आधिकारिक अकाउंट को निलंबित भी किया था। अब भाजपा के जो नेता हैं प्रेम रंजन पटेल, giriraj singh समेत कई नेताओं ने ये सवाल उठाया है कि Congress और Mahagathbandhan के नेताओं को देश को जवाब देना चाहिए कि क्या वे भी जिन्ना का समर्थन करते हैं। giriraj singh ने कहा कि Congress और Mahagathbandhan ने बताए कि क्या jale उम्मीदवार जिन्ना का समर्थन करते हैं। Congress और Mahagathbandhan को बताना होगा कि क्या वो भी जिन्ना का समर्थन करते हैं, क्या शर्जील इमाम उनके स्टार प्रचारक होंगे। इस पर रणदीप सुरजेवाला ने शनिवार को अपने उम्मीदवार के समर्थन में और उनका बचाव करते हुए ट्वीट किया कि इन्होंने कभी भी जिन्ना की तस्वीर का बचाव नहीं किया। उल्टे प्रधानमंत्री को पत्र लिखा था कि एएमयू, संसद और मुंबई उच्च न्यायालय से जिन्ना की मूर्ति को हटाया जाए, जिस पर प्रधानमंत्री ने आज तक कोई जवाब नहीं दिया। सुरजेवाला का कहना है कि ध्यान भटकाने के लिए भाजपा नफरत की फैक्ट्री में विवाद की तैयारी कर रही है। हमारे jale उम्मीदवार ने जिन्ना की विचारधारा का कभी साथ नहीं दिया। जब वह एएमयू के छात्र थे तो उन्होंने एएमयू संसद और मुंबई उच्च न्यायालय से जिन्ना के चित्र को, तस्वीर को हटाने के लिए प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी, जिसका जवाब आज तक उनको नहीं मिला। अब चुनाव मैदान में बीजेपी जो है उनको लेकर के राजनीति कर रही है ताकि किसी तरीके से वोटों का ध्रुवीकरण हो। तो ये हैं उस्मानी जिनकी वजह से इतना विवाद हो रहा है। Congress ने एक कदम और जा कर के आगे वार किया है कि जिस बीजेपी के अध्यक्ष ने जब जिन्ना की तारीफ की थी तो उन्हें पद से हाथ धोना पड़ा था, तो खुद तो जिन्ना के मज़ार पे जा कर के फतिहा पढ़ते हैं और हमको सीख देते हैं, ये नहीं चलेगा, बीजेपी गुमराह करना बंद करे। देखते हैं कि ये विवाद कहाँ जा कर के थमता है, थमता है या इसे थमने नहीं दिया जाता है, चुनावी मुद्दा बनाया जाता है, तो किसको नफ़ा होता है और किसे नुकसान। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना।